नमस्कार राव सभी का स्वागत है भाग्यम मैं मैं हूँ पंडित चंद्र शेगर शर्मा दर्शिकों सबसे पहले हम बात करते हैं आज के दिन के पंचांग की आज दिनांग है 16 जुलाई सन 2023 विक्रम समवत 2080 चल रहा है शावन मास है कृष्ण पक्ष है वडशा रितू है त योग द्रूव है सुबह 8 बच के 31 मिनट तक आगे व्याघात योग है तो योग की द्रस्टी से आज का दिन शुब नहीं है कोई बड़ी बिजनस डील या रिष्टे की बात करने वाले थे तो आज की दिन को टाल दीजिएगा करन विस्टी है सुबह 9 बच के 19 मिनट तक आ और सुर्यास्त का समय शाम 7 बच के 20 मिनट का है आज का राहुकाल दौपेर बाद साड़े चार बजे से लेके शाम 6 बजे के बीच है जिसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा क्योंकि इसमें कोई शुबकारे नहीं करते हैं और लंबी यात्रा पे नहीं निकलना चाहिए अब जित मुरत आज 11 बच के 69 मिनट से दौपेर 12 बच के 54 मिनट के बीच है दिन में दो बार दुष्ट मुरत भी रहेंगे इन्हें ध्यान से समझ के सूजबू से टाल दीजिएगा ये हैं शाम 5 बच के 30 मिनट और 6 बच के 25 मिनट आज का दिशा शूल दर्शको पस्चिम त्यालेंद चाहिए दिरा हैं तो पहले कोशित तो ये करें कि पस्चिम दिशा की यातरा को टाल दें जाना बहुत जरूरी हो अनिवारे यात्रा हो तो फिर परिहार करें परिहार करके निकलें परिहार बहुत ही सरल है पश्चिम के और मुक कीजिए थोड़ा सा घी दलिया खालीजिए या पान खालीजिए और पांच कदम पीछे चलिए और जब ये सारी प्रकरिया आप करें तो भगवान श्री राम या अपने इस्ट का हरदे में ध्यान कीजिए उनसे प्रातना कीजिए और इस दिशा की यात से तीन बच के पचास मिनट तक फिर शाम साथ बच के बीस मिनट से रातरी नौ बच के तीस मिनट तक बाकी सारे दिन के पेक्षा यह ज़्यादा शुब और योग कारक समय होता है तो कुछ अच्छे काम करें एफर्ट करें तो इन समय पर करते हैं तो सफलता की चंसे ज्या सातन से होंगे प्रभल सिउसाथ को तुम के किसी व्यक्ति के साथ वियापार में साथ जुडने की यूजना बना सकते । मितुन राशी वाले बहुत ज्यादा भ्रमित रहेंगे प्राप्रश कर्क राशी वालों को अज धियान estoman वही तुला राशी वाले भाग्य से पाएंगे पुरा-पुरा सपोर्ट और व्रश्चिक राशी वाले स्वास्त का ध्यान रखे नाक गले संबंदित पीड़ा आ सकती है। धनु राशी वाले विवाईतों को मिल सकता है योग्य जीवन साथी और मकर राशी वाले आज दियेवे धन को वापस पाने की उम्मीद कर सकते हैं। कुम राशी वाले जो गनित के चात्र चात्राएं हैं या एकॉनोमेक्स, फाइन्स या अकाउंट से जुड़े हैं उनके लिए बहुत अच्छा समय हैं। और मीन राशी वालों को अपमान जनक स्तती का सामना करना पड़ सकता है। दर्शे को आप करते हैं आज के दिन की ज्यान चर्चा जो हमारी आपकी अंते द्रश्टी प्रग्या को जागरत करेगी फिर आगे समझेंगे उन विशेश उपायों को जो जीवन को सुगम, सुरक्षित, सुन्दर और सफल बना देते हैं। अंत में करेंगे आज के दिन की जोतिश मंतरणा और समाधान। और इसका अर्थ ये है कि शास्त्रों का अध्यन करने पर भी लोग मुर्ख रह जाते हैं। वस्तूत विद्वान वो है जो शास्त्रों के ग्यान को वहवार मिलाते हैं यानि उसको प्रैक्टिकल कर लेते हैं। जिस तरीके से औशदी लेने से रोगी रोग मुक्त होता है ना कि औशदी का ना मात्र लेने से यह ऐसा नहीं होता है कि हमने सोच लिया कि औशदी के बारे में यह हमें बहुत नौलेज है कि जुखाम में यह लेना चाहिए, खासी में यह लेना चाहिए, पेट दर्द हो तो लेनी पड़ती है इसी प्रकार से शास्त्रों में बहुसी अच्छे चीजे लिखिए सुबह जल्दी उठना अपने पूरी दिंचरिया को मैनेज करना पूजा पाथ योग प्रणयाम लेकिन लोग करते नहीं यहां तक कि लोग इसके बारे में राय देते हैं सला देते हैं दर्शे को अब बात करते हैं उन वसिस्ट उपायों पर जो आपकी सभी प्रकार की समश्याओं के सरल समधान कर देते हैं और जिने करके आप असफलता आर्चनों को बहुत पीछे छोड़ते वे सफलता की और द्रता से तीजगती से और कॉन्फिडेंस से अग्रसर होते हैं सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जनम दिन है आप सभी आज सुबह भगवान शिवजी पर केसर मिलेवे जल से अभिशेक करें गुलाब की 108 पुष्प अर्पित करें और जब ये करें तो प्रतेक पुष्प के साथ जैसे आप एक पुष्प हात में गुलाब का और कह वर्च बेलो के पौदे आप लगा दीजिए और शाम साड़े साथ बजे हनुमान जी के मंदिर में लाल रंग की कोई भी मिठाई सवादो की लौर पृत करें उसे फिर छोटे-छोटे बच्चों में निजधन बच्चों में जरुतमन बच्चों बांट दें आने वाला वर 10 बजे से लेकर 11 बच के 40 मिनट के बीच में 36 लोंग लें 6 कपूर के टुकड़े लें और इसमें हल्दी और चांवल थोड़ी-थोड़ी मात्रा में मिला लें और फिर माता दुर्गा के सामने इस सारी सामगरी की आहूतियां दे मंत्र यह रहेगा जब आहूति देंगे मंत्र फिर से समझे एगर आपको संतान प्राप्ति नहीं हो दिये तो आप लौंग और कपूर में अनार के दाने भी मिला दें और इसी मंत्र द्वारा माता दुर्गा को आहूति दें निश्चित रूप से लाब होगा लंबे समय तक करेंगे तो इसके चमतकार आप स्वयम देखेंगे ऐसी अगर आपका कारोबार ठीक नहीं चल रहा है कोई नेगेटिविटी बनी हुई है कोई बहुत ज्यादा समझाएं बनी हुए तो इन समझाओं से निकलने के लिए आप लौंग और कपूर में अमलताश के फूल मिला दें अगर अमलताश के फूल नहीं मिल और माई दुर्गा को ओम दुं दुर्गाये सर्वशान्ती कुरु कुरु सौह ऑं दु दुर्गाये सर्वशान्ती और सफलता की और अग्रसर होंगे इसके लिए करना सिर्फ यह है कि सर्सों के तेल में सिके हुए गियों का आटा ले लिजिए पुराने गुड़ से तयार के वे साथ पुए और साथ मदार यानि आपके फूल लें सिंदूर लें आटे से तयार सर्सों के तेल का दीपक लें प तुम्हें यहीं छोड़के जा रहा हूं कृपया करके मेरा पीछा ना करना सावान रखें बिना पीछे मुड़े आप सीधा अपने घर चले आए घर आकर हातमुध होके असनान करके जो भी अपने इस्ट की पूजा वो कीजिए बहुत जल्दी आप समश्याओं से बहार आए बहुत सारी चीजें आपकी जो परेशानिया थी आपके पीछे चूट जाएंगे ऐसी दर्शी को बहुत बार यूं होता है कि किसी बहुत प्रभाव शाली या शक्ति शाली व्यक्ति से शत्रुता हो जाती है अब सीधे सीधे हम उससे लड़नी सकते जीतनी सकते तो तगर कूट केशर हरताल काले धतूरे की जड़ मेंसिल गोरोचन लालचनन कपूर फिर इन सब को पीस लें और भगवान शिवजी पर चड़े हुए गौ माता के घीमें इस पूरी सामगरी को मिला लें अब इस सामगरी को अपने सामने रखें और अपने इस्ट मंत्र या फ तिस नाम स्तूत्र है उसका पाट करें और धूब बत्ती करके और फिर इस सामगरी में से थोड़ा सा तिलक लेके अपने सिर पे अपने ललाट पे तिलक लगाए और उस विरोधी से जिससे शत्रूता है नाराजगी चल रही है उनसे मिलने जाए निश्चित रूप से करेंगे और आपको बहुत जल्दी सफलता की और अग्रिसर करेंगे अब बात करतें आपके सवालों की आपके सवालों में आज हमारे पास जनम पत्रिक आई है हमारे दर्शक दिल्ली से भासकर जी की 9 अक्टूबर 1998 का इनका जनम है सुबह 9 बच के 40 मिनट दिल्ली और प्र साथी साथ सप्टम यानि विवा भाव में उच्च का चंद्रमा है और ये तीनों चीजें दर्शार है कि आपका प्रेम विवा होगा और विवा के पश्चात भाग्योदे भी तैह है आप मंगल राहू की यूटी के जो दोश है उसकी शांती करवा लीजे ये जो दोश आपकी जनम पत्रिका में बहुत परिशान कर सकता है करियर में भी और निजी जिंदगी में भी ऐसा आप उनका उपाई कर लेंगे तो जीवन में समश्या नहीं आएंगी आपके विवा क आपकी जो योग हैं वो मार्च दोजार चौबीस से मार्च दोजार पच्चिस के बीच मरेंगे उस दौरान आपकी शादी हो जाएगी आज की दूसरी पत्रिका हमारे पास आई है हमारे दर्शक नंद किशोर जी की बासवाड़ा से आठ फरवर 1922 का इनका जनम है सुबह 6 बच के 36 मिनट बासवाड़ा प्रशनी किया है दूसरे विवा का योग कब तक है देखिए इंदन किशोर जी आपका मकड लगन है जिसमें शस्टेश बुद्ध अस्टमेश सूर्य और राहु के साथ बैठा है और ये तीनों सब्टम यानि विवा भाव में बैठे केटू पर सीधी द्रश्टी डाल रहे हैं इस विवा भाव पर शनी और मंगल की भी सीधी द्रश्टी आ रही है और सप्तम का जो मालिक है यानि विवा भाव का जो मालिक है वो चंद्रुमा है और वो नीच राशिम बैठा है ऐसे में पत्नी से फरवरी दोजार 24 के बीच है तो आप अगर करते हैं तो सोच समझ के कीजिएगा तो दर्शे को यह था आज का पंचांग आज के विसुस्ट उपाए और ग्यांचर्चा मैं पंडित चंद्रशेकर शर्मा आशा करता हूं कि बताएव उपायों को सही विधी सटीक समय और अ आपके कश्टों का निवारण भी हो और आपकी मनों कामना पूर्ति अवश्य हो साथी साथ एक निवेदन के श्रावन मास में व्रक्षा और अधिक संख्या में करें जिससे की जो प्रकृती है जो भगवती हमारे सामने है इनकी सेवा अवश्य हो कारेकर में बने रहने के के लिए बहुत-बहुत साथ वाद भगवती आप सबका कल्यान करें जय आदिशक्ति नमस्कार मैं हुदीप्ति शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूं न्यूज 18 के हमारे इस खास कारिक्रम भागयम में और भागयम के इस विशे सेग्मेंट में जहां पर आपर हम हर र सबकी जिन्दगी में कोई न कोई चालेंज होता ही होता है ऐसे में हम गायदन्स लेते हैं कि किस तरह से चालेंज से हम ऑवर कम इजिली कर सकें और यह रीडिंग जो ہम करते हैं यह 1- Imoulang तक थोती कौन से रीडिंग होगी आप की यदि आपने हमारी कारिक्रम को नया जॉइन किया है तो धारण देकर आपको समझाना चाहूंगी कि अगर आपकी डिटो बर्थ है 11 यानि की 11 तो एक और एक को जब आप जोडते हैं तो जोड आता है नमबर 2 तो 2 होगा आपका मूलांग और आज की तारिक है 16 जुलाई 2023 और आज की तारिक 16 को जोड़ेंगे एक और च्छे को जोड़ेंगे तो जोड आएगा नमबर 7 तो 7 होगा आज की तारिक का मूलांग और नमबर 7 जिनके स्वामी है केतु तो कहीं ना कहीं आज के हमारे जातकों के उपर एक से लेकर 9 मूलंक तक के जातकों पर क्या इंपक्ट पढ़ने वाला है हम आज ये कारिकरम में जानेंगे आए दोस्तों बिना देर की अपने कारिकरम की हम शुरुआत करते हैं और जानते हैं मूलंक एक के लिए मा भगवती हमें आज क्या गाइड कर रही है 16 जलाई दो हजार तेस के लिए मूलंक एक के लिए हमें कहा जा रहा है माकाली का कार्ड है आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन माकाली की किरभा आपक उपर बनी हुई है उर्जाएं बहुत पावरफुल हैं उगरियुन energies हैं ऐसे में आपको थोड़ा सा आज अपने क्रोध उपर नियंधरन रखना होगा बहुत जादा क्रोध आपको नहीं करना है बहुत जादा आपको डिप्रैसिव and energy में नहीं आना है अपने ego को बीच में नहीं लाना है क्योंकि आज का जो दिन है आपके हाथ से ऐसी चीजा आपकी जिंदगी से आपके लाइफ से जाए झो आपके लिए बिलकुल भी ृटी की व्यक्ति हो को वस्तू हो की परिस्तिति हो कुल मिलाके जब माकाली की कृपा होती है तो माकाली की कृपा आने पर स्वतेही जो शत्रू होते हैं या शत्रू समान जो हमारी नकारात्मक पैटर्न्स होते हैं हमारी आदते होती हैं कुछ ऐसी वस्तुएं जो होती हैं वो स्वतेही हमारे जीवन से चली जाती है साथी साथ आज जो है शत्रू पर भी आपको विजय प्राप्त होगी आपके जो आलो चक होंगे वहाँ पर भी आप जो है उनसे जीतेंगे आपका दिन शुभो आए जानते हैं मूलांक 2 के लिए हमें मा भगवती आज क्या काइड कर रही है 16 जुलाई 2023 के लिए और मूलांक 2 के लिए हमसे कहा जा रहा है golden opportunity का card है मूलांक 2 से कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको कोई कैसी opportunity प्राप्त हो सकती है जो कि कही ना कहीं आपके व्यवसाई से जुड़ी हो सकती है आपके जिन्दगी का एक बहुत एहम फैसला आज जो है आप कर सकते हैं जिसका की आपको दिर्ग काली लाभ प्राप्त होगा बस आपको क्या करना है आपकी जो सबसे बड़ी कमजोरी है वो हैं आपके emotions तो आपको अपने emotions पर control रखना बहुत ज़रूरी है कहीं न कहीं emotional fool नहीं बनना है बलकि बहुत शांत भाव से ऐसी opportunity को आपको grab करना है जो परमात्मा आपको दे रहे हैं और कुल मिला के धन्यवाद से भरे रहना है अगर आज आप emotionally disbalance हुए तो कहीं न कहीं आते हुई इस blessing को भी आप block कर देंगे तो आपको क्या करना है emotional balance होने के लिए सबसे ज़ादा liquid consume करना है बहुत आसान सा उपायवतारी कोई खर्जा नहीं लगना है पानी जिस वक्त आप emotional फील करें तो आपको जल ग्रेंड करना है आई जानते हैं मूलांक 3 के लिए हमें मा भगवदी आज क्या गाइड कर रही है आज 16 जुलाई 2023 के लिए और मूलांक 3 के लिए हमें कहा जा रहा है मा सरस्वती का काड है मा सरस्वती की क्रपा आप पर बनी है देखें चुकि आज जो है नंबर 7 हो रहा है आज का जोड़ना केतु का है तो कही न कही माता से संबंदित भी है और हम divine mother energy से ही हम guidance ले रहे हैं तो पहले मा काली आए और अब जो है मा सरस्वती जो है उन्होंने अपना प्रकट किया है तो मा सरस्वती की क्रपा आपके साथ है आज especially वो लोग जो की विद्यारती हैं बहुत अच्छा दिन गुजरेगा अगर किसी प्रकार का competitive examination है तो पर आपको सफलता प्राप्त होगी बहुत अच्छा समय है विद्यार्जन करने का ज्यान प्राप्त करने का इसके अलावा वो लोग जो की कही ना कहीं artistic field से connected है उनके लिए भी आज का दिन बहुत अच्छा रहने वाला है साथी साथ अगर आप राइटर हैं मूलांक 4 के लिए हमें मा भगवती आज क्या गाइड कर रही है 16 जुलाई 2030 के लिए और मूलांक 4 के लिए हमें कहा जा रहा है blossoming का काड है आपको कहा जा रहा है कि आज के दिर आपको बिल्कुल भी हर बढ़ाना नहीं है जल्दबाजी नहीं करनी है बलकि आपने जो है अपनी लाइफ में आप आगे बढ़ने के लिए जो भी आपने कुछ प्लानिंग की है जो भी आपने तैयारियां की है उसमें आप धीरे धीरे जो है ग्रो कर रहे हैं तो कुल मिलाक्या बिल्कुल सही मार्ग पे चल रहे हैं लेकिन इस मार्ग पे जहां पर आप हैं वहां पर हड़वड़ी करने से अपने काम को आप बिगार सकते हैं तो बिल्कुल भी आपको हड़वड़ी नहीं करनी है बलकि अपने आपको आपको बहुत आज कंच्रोल रखना है बहुत जादा आपको बैलेंस रखना जरूरी है आ कहा जा रहा हैं फिर से extrem काड़ आया है मूलांग 4 के presents sense की रिपीट हुआ है और मूलांग 5 के कि Teil को कहा जारा है कि जो भी चकापने प्रोसेश स्टार्ट कीए है किसी भी प्रोजेक्ट पर काम करना शुरू किया है अपने लक्ष पर काम करना आपने शुरू किया है या आपने किसी नई कंपनी को जॉइन किया है किसी नई प्रजेक्ट पर आप काम कर रहे हैं तो कुल मिला के आपको कहा जा रहा है कि आपकी जो शुरुवात है वो बहुत सही हुई है इस्टिल आप अभी भ मार्ग पे चल रहे हैं तो किसी प्रकार की आपको चिंता नहीं करनी है किसी प्रकार की बेचैनी या आपको बहुत जादा हड़बड़ी नहीं करनी है क्योंकि ऐसा करने से आपके कारे पर आपकी ग्रोथ पर एफेक्ट पर सकता है साथ ही साथ आपको यह भी कहा जा रहा है कि आपको overthinking भी नहीं करनी है क्योंकि overthinking की वज़े से भी आपके कारियों में blockage आ सकता है आए जानते हैं मूलांक 6 के लिए हमें माँ भगवती आज क्या guide कर रही है 16 जुलाई 2023 के लिए और मूलांक 6 के लिए हमसे कहा जा रहा है easy does it उना का card है आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको कोई mehutpun निर्णे नहीं लेना है अगर आप कोई भी mehutpun काम आज के दिन करने जा रहे हैं खास तोर पर कोई mehutpun निर्णे आपको लेना है या फिर आपको कहीं investment करना है कहीं property सम्मंदित या व्यवसाय सम्मंदित कहीं पर भी अगर आपका वित्तिय कोई भी कारे है तो उसमें आपको बिल्कुल भी हडबड़ी नहीं करनी है बलकि easy going way में जो भी आप काम कर सके वहीं आपको करना है साथ ही साथ आपको ये भी कहा जा रहा है कि अपने स्वास्त का खयाल रखना है आई जानते हैं मूलांक 7 के लिए हमें मा भगवती आज क्या guide कर रही है 16 जुलाई 2023 के लिए आज की तारीक का जो जोड़ है वो भी है नमबर 7 और मूलांक 7 की हम reading कर रहे हैं हमें guide किया जा रहा energy हो इसकार्थ साफ है कि अगर किसी प्रकार के वादे विवाद से अपने आपको दूर रखें कहीं पर अगर आपसी जगडा हो रहा हो या वैचारिक मतबेद हो तो वहां पर आपको बीच में जबरदस्ती नहीं आना है आपको avoid करनी है ऐसी कोई भी परिस्तिती जो कि आप जुलाई 2023 के लिए और मूलांक 8 के लिए हमसे कहा जा रहा है boundaries का काड़ आपको कहा जा रहा है कि अपनी शमता से अधिक कारें नहीं करना है और साथी साथ दूसरों को खुश करने के लिए कि दूसरे लोग खुश हो जाएं आपके आपको appreciate करें इसके लिए कोई भी ऐसा का समता से बढ़कर हो कहीं आप आपकी अपनी reputation को आप पीच में आने दे अगर आपको कोई कार आप नहीं कर पा रहे हैं कहीं अगर आपकी commitment जो है वह पूरी नहीं कर सकते हैं तो बड़े ही प्रेम पूरवक्त आपको उस कारे के लिए मना करना होगा आज के दिन आपको अप अपसान हो सकता है तो कुल मिला के आज आपको अपनी self image पर काम करना है आए जानते हैं मूलांक 9 के लिए हमें परमात्मा माभगवती हमें आज क्या गाइड कर रही है 16 जलाई 2030 के लिए और मूलांक 9 के लिए हमें कहा जा रहा है कहीं ना कहीं आज की जो energies है वो हैं तो बड़ी powerful लेकिन वो energies जो है वो चाहरी है कि आप बहुत slow और easy going process में काम करें मूलांक 9 के जातकों को specially कहा जा रहा है कि हडबडी नहीं करनी है सोच समझ कर कोई भी फैसला लेना है अगर आप वित्य संबंदी मामलों की बात करें या फिर अगर आपके व्यवसाई की बात करें तो कहीं पर भी पैसा नहीं फसाना है खास तोर पर आपको उधार देना न नहीं है इस बात का भी आप खयाल रखें तो कुल मिला के आज के दिन साथ ही साथ आपको बोलते वक्त भी अपनी वाणी पर नियंतर रखना है ऐसा कोई भी बात अपनी जाहिर नहीं करनी है जो आपके लिए आगे जाके आपके लिए नुकसान का कारण बरें दोस्तों यह अगले अपेसोड में तब तक के लिए आप सभी के भीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम